महाराष्ट्र की स्यास्तर से एक स्वक्ती बड़ी खबर आ रही है अब कॉंग्रेस महाराष्ट्र में नेता विपक्ष के पद के लिए दावा करेगी महाराष्ट में कॉंग्रेस के पास 44 विधायक हैं विधायकों की संख्या के हिसाब से पहले कॉंग्रेस चौथे नंबर पर थी लेकिन कॉंग्रेस के 44 विधायक हैं लेकिन शिवसेना के टूट के बाद फिर NCP में बगावत के बाद विपक्ष में कॉंग्रेस के पास ही सबसे ज़ादा विधायक बच गए है महाराश्ट कॉंग्रेस के पूर्वध्यक्ष बारा साहिब थोरा ते कहा कि जिस विपक्षी दल के पास सबसे ज़ादा विधायक होते हैं नेता विपक्ष भी उसी पार्टी का होता है इसलिए अब इस पोस्ट पर कॉंग्रेस का हक है दो दिन पहले तक अजीत पवार लीडर अफ ओपोजिशन थे लेकिन अब वो एकनाच शिंदे सरकार में डेपिटी सीम बन गए हैं और अपने साथ कई विधायकों को ले गए हैं ऐसे में अब ये कश्मकश की स्थिती पैदा हो गई है कि आप नेता विपक्ष कौन बनेगा इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर